नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी न्यूज नेटवर्क का बेहद ही खास कार्यक्रम SunteHoNetaji। मध्य प्रदेश में सियासी संकट के बीच कांग्रेस नेतृत्व वाली कमलनाथ सरकार को बड़ी राहत मिली है। कांग्रेस के 22 विधायकों द्वारा इस्तीफा दिए जाने के बाद सरकार अल्पमत में आ गई थी, जिसके बाद लगातार भाजपा शक्ति परीक्षण कराए जाने की बात कर रही थी, जो फिलहाल 26 मार्च तक के लिए टल गया है। आज इसी विषय पर चर्चा करेंगे। क्या कुछ हुआ? सोमवार को मध्य प्रदेश विधानसभा के बजट सत्र की शुरुआत होनी थी, जिससे पहले भाजपा और कांग्रेस ने अपने तमाम विधायकों को हरियाणा और जयपुर से वापस बुला लिया और तरह-तरह के दावे किए जाने लगे। जब कभी भी कमलनाथ कैमरे में कैद होते तो विक्ट्री का साइन दिखा देते और बहुमत हासिल करने का दावा करते, जबकि नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव कहते कि अब तो नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए आप इस्तीफा दे दें। लेकिन फिर विधानसभा में विधायक पहुँचने लगे। राज्यपाल लालजी टंडन ने राज्य विधानसभा के बजट सत्र के पहले दिन सदन को सिर्फ एक मिनट ही संबोधित किया और वहाँ से चले गए। इस दौरान उन्होंने संवैधानिक परंपराओं का पालन करने, लोकतंत्र की गरिमा बनाए रखने और राज्य में मौजूदा स्थिति में शांतिपूर्वक कार्य करने का आग्रह किया और फिर विधानसभा अध्यक्ष ने सदन की कार्रवाई 26 मार्च तक के लिए स्थगित कर दी। विधानसभा अध्यक्ष द्वारा कार्यवाही स्थगित किए जाने के बाद तमाम तरह के कयास धरे के धरे रह गए और मुख्यमंत्री कमलनाथ को अपनी सरकार बचाने के लिए समय भी मिल गया। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जब कार्यवाही स्थगित हुई तो उसके बाद कांग्रेस विधायक भारत माता की जय के नारे लगाते हुए देखे गए। कब तैयार हुई थी स्क्रिप्ट? मुख्यमंत्री कमलनाथ तो यह जानते ही हैं कि जब तक कांग्रेस के बागी विधायकों से उनकी बात नहीं हो पाएगी तब तक वह उन्हें मनाकर अपने पाले में नहीं ला सकते हैं। ऐसे में मुख्यमंत्री कमलनाथ को और भी ज्यादा समय की आवश्यकता थी और हुआ भी कुछ ऐसा ही। देश में कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के चलते अमूमन हर प्रदेश की सरकार ने 31 मार्च तक के लिए स्कूल, कॉलेज, सिनेमा घरों को बंद करने का आदेश दिया और कमलनाथ ने भी ऐसा किया। कोरोना की वजह से उपजे संकट का फायदा भी कमलनाथ को मिल गया। एक तरफ देश में कोहराम मचा है तो दूसरी तरफ कमलनाथ के चेहरे पर मुस्कान देखी जा सकती है। जब कांग्रेस विधायक विधानसभा पहुँचे तो सभी मास्क लगाए हुए थे, जबकि मुख्यमंत्री कमलनाथ के गले में मास्क लटक रहा था और वह अपने विधायकों के साथ बातचीत कर रहे थे और खुलकर हंस भी रहे थे। यह नजारा देखने लायक था क्योंकि उन्हें शायद पता था कि आज शक्ति परीक्षण नहीं होने वाला है। कांग्रेस को किस बात का डर है? भले ही कमलनाथ आत्मविश्वास से भरा हुआ अपना चेहरा मीडिया कर्मियों के समक्ष पेश करें, लेकिन वह जानते हैं कि कांग्रेस के 22 विधायक हॉर्स ट्रेडिंग के शिकार हो चुके हैं, जिन्होंने अपना इस्तीफा सौंप दिया था। इतना ही नहीं, कांग्रेस को राज्यसभा चुनाव का भी डर सता रहा है, क्योंकि कुछ वक्त पहले कांग्रेस ने गुजरात के उप मुख्यमंत्री नितिन पटेल को खुला ऑफर दिया था कि आप अपने 15-20 विधायक लेकर हमारे पास आ जाइए और हम आपको मुख्यमंत्री बना देंगे। कांग्रेस वहाँ भाजपा को तोड़ने की बात कर रही थी, जबकि खुद कांग्रेस के 4 विधायक टूट गए, जिसकी वजह से राज्यसभा की एक सीट कांग्रेस लगभग गवाती हुई देखी जा सकती है। रही बात मध्य प्रदेश की, तो एक दिलचस्प बात आपको बता देते हैं कि ये जो अविश्वास प्रस्ताव होता है ये पूरे सत्र में सिर्फ एक बार ही लाया जा सकता है। ऐसे में अगर कमलनाथ सरकार विश्वास प्रस्ताव जीत जाती है तो फिर छह महीने तक सरकार में वह बनी रह सकती है। आपको याद हो तो नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव ने कमलनाथ सरकार को चैलेंज दिया था कि अगर हमारे नंबर एक और नंबर दो कह दें तो सत्ता परिवर्तित हो जाएगी, जिसके बाद मुख्यमंत्री कमलनाथ ने विधानसभा में advocate protection act bill pass करवाने के बहाने सरकार का शक्ति परीक्षण कर दिया और उल्टे भाजपा के दो विधायकों ने कांग्रेस के समर्थन में बोल डाला। इस दौरान कमलनाथ सरकार को 122 मत मिले थे और मौजूदा स्थिति के मुताबिक 26 मार्च तक मध्य प्रदेश विधानसभा की कार्रवाई स्थगित हो गई है, जिसके बाद आ, सुप्रीम कोर्ट का रुख कर रहे हैं भाजपा नेता। और इससे जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप प्रभासाक्षी न्यूज नेटवर्क के साथ बने रहिएगा, आपको पल पल की अपडेट मिलती रहेगी। आज के लिए इतना ही, कल होगी दोबारा मुलाकात, तब तक देखते रहिए Prabhasakshi.com। नमस्कार।